गोरेक पुर्जिले में मंगलवार को 10 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं इसमें बास गाउं के बड़ाई पुर्वा निवासी पतिपत्नी वा पाली के निवास गाउं के रहने वाले चचेरे भाई भाई भेहन शामिल हैं इसके बाद से मरीजों की संक्या 114 हो गई है इनमें से साथ की मौत हो चुकी है जबकि 25 ठीक होकर घर जा चुके हैं मौजूदा समय में 82 का इलाज बियाडी मेटिकल कॉलेज और रेल्वे अस्वताल में चल रहा है आपको बता दे बास गाउं भैरा पार निवासी 73 वर्षी बुजूर्ग 27 माई को मुंबई से आया था दोबॉली निवासी 52 वर्षी व्यक्ती 20 माई को दिल्ली से जिगीना निवासी 50 वर्षी व्यक्ती 16 माई को मुंबई से बड़ाई पूर्वा निवासी 75 वा 70 वर्षी बुज़ूर्ग दंपती मुंबई से आये थे इसके अलावा पाली के निवास में रहने वाले चचेरे भाई बहन 28 वर्षे युवती वा 32 वर्षे युवक 20 मई को गाउं आये थे इन सब को होम कॉरिंटाइन की सला दी गई है गौड तलब है कि गाउं में 30 मई को टीम पहुचकर सभी का सैंपल जाच के लिए भेज दी थी मंगलवार को रिपोर्ट पॉस्टिव आई है इसके बाद से गाउं में हलकम पंच गया प्रशासन की ओर से सभी गाउं को सील कराये गया है वही इस संबंध में सियमो जॉक्टर स्रीकान तिवारी ने कहा कि पीपी गंज के भरपुर्वा में एक, बेल घाट में एक, सिकरी गंज में एक, संक्रमित मरीज बिलने से जिले में मंगलवार को 10 मरीज संक्रमित मिले हैं गाउं में सेनिटाइजेशन कराया जा रहा है परिवार के सभी लोगों के सैंपल लिये जाएंगे उनके संपर्क में आने वालों लोगों की पहचान करायी जा रही है साथ ही उन्होंने कहा कि सभी शंक्रमितों के गाउं को सील कर दिया गया है स्वास्त विभाग और प्रशासन की टीम सेनिटाइजेशन की प्रक्रिया सुरू कर दी है मरीजों के संपर्क में आने वाले उनके परिवार उनके सगे संबंदियों के पहचान के लिए टीम को लगाये गया है सभी लोगों के नमूने जाज के लिए भीजी जाएंगे